दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को रिमोट का क्रेन के बारे में बताऊंगा। अभी के डेट में रिमोट क्रेन आपका वीएफडी सिस्टम आता है, पहले आपका कॉन्ट्रैक्टर से ही कनेक्शन बनाना पड़ता था। आज इस वीडियो में जिस तरह मैं आपको समझाऊंगा कोई भी यूट्यूब चैनल में आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। प्लांट के अंदर घुस के काम करने के बाद जो एक्सपीरियंस बनता है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। जिस तरह दोस्तों मैं आप लोगों को समझाऊंगा, एक बार अगर वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा तो आपको काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो रिमोट रहता है तो रिमोट का Controlling Connection और आपका मेन होस्ट का किस तरह कंट्रोल कनेक्शन आपको करना है उसके बारे में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आपका स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों कोई भी आपका रिमोट रहे, इसमें सबसे पहले हम लोग आता है एगो स्टॉप, जिसको हम लोग इमरजेंसी स्टॉप बोलते हैं। तो इमरजेंसी स्टॉप के पीछे आपका क्या लगा हुआ रहता है, एनसी लगा हुआ रहता है। और एनओ और एनसी के बारे में अगर कोई भी रिमोट वाला क्रेन रहे, जो सिंगल गडर का क्रेन रहता है, इसमें देखिएगा ज़्यादातर आपका three phase induction motor use होता है, स्लिप रिंग मोटर आपका यूज नहीं होता है। और जो डबल गडर का क्रेन होगा उसमें आपका स्लिप रिंग मोटर यूज होता है। अभी हमारा जो स्टॉप है, जो इमरजेंसी है, इसमें तो हमारा एनसी लगा हुआ है। इसके बाद आपका दोस्तों होता है कि अप और डाउन। अप और डाउन का मतलब क्या होता है? अप और डाउन का मतलब होता है हमारा हबिस और अरिया, जिसको हम लोग हॉस्ट बोलते हैं, लोअर बोलते हैं। और ये हमारा किस में होता है, मेन होस्ट में होता है। जो आपका पुश बटन रहेगा तो इसी टाइप का आपका सिंबल दिया हुआ रहेगा, इसी का मतलब है कि अप डाउन। लेकिन जब आप कंपनी के अंदर ड्यूटी कीजिएगा उस टाइम आपको अप डाउन ये सब कुछ भी आपको नहीं बताएगा, सीधा आके बताएगा हमारा हबिस नहीं चल रहा है, नहीं तो आरिया नहीं चल रहा है। और यही जो लैंग्वेज है यही आपको प्राइवेट कंपनी के अंदर में जब आप घुस के ड्यूटी कीजिएगा तो आपको सेम टू सेम मिलेगा। इसके बाद आता है हमारा ईस्ट और वेस्ट। तो जो भी आदमी रहता है उतना भी एक्सपीरियंस वाला नहीं है जो पुश बटन का नाम पढ़ के आपको बता दे कि ईस्ट और वेस्ट। ईस्ट और वेस्ट मतलब होता है हमारा सिटी। डायरेक्ट आके आपको क्या बोलेगा, हमारा सिटी नहीं चल रहा है, चाहे सिटी रिवर्स नहीं चल रहा है या फॉरवर्ड नहीं चल रहा है। और आपको भी ये ही वर्ड मतलब एकदम लोड कर लेना है कि कौन सा फॉल्ट में क्या बताएगा। उसके बाद आता है साउथ और नॉर्थ। साउथ और नॉर्थ मतलब होता है एलटी। एलटी चाहे आपका रिवर्स साइड ना चले या फॉरवर्ड ना चले, लेकिन आपको सीधे आके बताएगा कि हमारा एलटी नहीं चल रहा है। तो यही होता है दोस्तों हमारा रिमोट का बारे में। और रिमोट में जो हमारा नॉर्थ और साउथ है, इसमें आपका कौन सा कनेक्शन रहता है, ईस्ट वेस्ट और अप डाउन में आपका पुश बटन रहता है। और जो पुश बटन आपका रहता है इसमें क्या होता है दोस्तों, जब आप पुश बटन को दबाइएगा, दबाने के बाद क्या होगा, जो हमारा एनओ पॉइंट है ये हमारा एनसी हो जाएगा और जो एनसी पॉइंट है ये हमारा एनओ हो जाएगा। चाहे आप कोई भी रिमोट वाला क्रेन में काम कीजिएगा तो मैं जिस तरह आपको बता रहा हूँ सेम टू सेम आपको मिलेगा, कुछ भी आपको अलग नहीं मिलेगा। आप रिमोट को खोल के देख लीजिएगा या मिला के देख लीजिएगा, कैसे भी करके आप देख लीजिए, मैं जिस तरह बताऊंगा उसी तरह सेम टू सेम मिलेगा। बहुत सा दोस्त हमको बताता है कि सर प्रैक्टिकल का भी वीडियो बना दीजिए, तो मैं तो ऑलरेडी प्रैक्टिकल का वीडियो बनाया हूँ, उस वीडियो तक आप पहुँचिएगा तब तो देखने के लिए मिलेगा। वीडियो का तो हाथ पैर नहीं है जो चल चल के आपके पास आ जाएगा, आपको बोलेगा मैं वीडियो हूँ, हमको देखो देखो। तो दोस्तों जो आप प्ले लिस्ट में जाके चेक कीजिएगा, देखिएगा साफ साफ आपका लिखा हुआ है कि प्रैक्टिकल वीडियो बोल के, प्रैक्टिकल वाला वीडियो देखिएगा तो आपको हर चीज़ के बारे में प्रैक्टिकल वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों अभी जो ये एनओ और एनसी है इसको आपको और बढ़िया से समझना पड़ेगा कि हमारा काम किस तरह कर रहा है। अभी देखिए मेरे हाथ में आपका एक पुश बटन है, पुश बटन में एक आपका एनओ है, एक हमारा एनसी है। तो ये हमारा काम किस तरह करेगा, जब हम इसको दबाएंगे तो दबाने के साथ जो हमारा ये एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट हमारा एनसी हो जाएगा और जो एनसी पॉइंट है ये हमारा एनओ हो जाएगा। अभी सेम टू सेम दोस्तों अगर हम यहाँ बैठा देंगे तो आपको कनेक्शन क्लियर समझ में आ जाएगा। दोस्तों क्या होता है कि ये जो हमारा पुश बटन है इसका डिजाइन चेंज हो जाता है, लेकिन काम आपका सेम टू सेम रहेगा। आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखना है कि हमारा कौन सा एनओ में कनेक्शन देना है और कौन सा एनसी में कनेक्शन देना है। इस चीज़ को अगर आप क्लियर समझ जाइएगा तो आपको कनेक्शन करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। और जो कंट्रोल डायग्राम है, कंट्रोल डायग्राम के बारे में तो आप लोगों को मैं क्लियर समझा देता हूँ। अगर वीडियो देखने के बाद आपको कुछ भी डाउट है तो आप खुद एक बार वायरिंग करके देख लीजिए। अगर आपको कुछ मान लीजिए कि समझ में नहीं आ रहा है या वायरिंग करने में कुछ दिक्कत हो रहा है तो वीडियो को एक बार के जगह दस बार देखिए, देखने के बाद आप कनेक्शन कीजिए। और फिर भी अगर कुछ डाउट रहता है तो आप मेरा व्हाट्सएप में बात कीजिए, मैं आपको पूरा सपोर्ट करता हूँ। और जितना सारा मेरा फ्रेंड है किसी से भी आप बात करके देख लीजिएगा, मैं सबके साथ व्हाट्सएप में बात करता हूँ। दोस्तों सिंगल गार्डर के क्रेन में क्या होता है, ज़्यादातर आपका ट्रांसफार्मर नहीं रहता है। कोई कोई क्रेन में अगर 110 वोल्ट का कंट्रोलिंग वायरिंग होगा तो आपको ट्रांसफार्मर रहता है। चाहे आप ट्रांसफार्मर दे के भी वायरिंग कर सकते हैं या बिना ट्रांसफार्मर का भी कर सकते हैं। मैं जिस तरह आपको बताऊंगा आप वीडियो को पूरा देख लीजिएगा तो आपको काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा।
दोस्तों मैं आज 230 वोल्ट का वायरिंग के बारे में बताया हूँ। अगर आपको 110 का बनाना है तो एक ट्रांसफार्मर लगाना है और लगाने के बाद जो ये हमारा मेन कॉन्ट्रैक्टर है, फॉरवर्ड और रिवर्स है, ये जितना सारा कॉन्ट्रैक्टर है सब आपको 110 वोल्ट का लगाना पड़ेगा। अभी हमारा न्यूट्रल सप्लाई किस तरह काम करेगा आज मैं आप लोगों को मेन होस्ट के बारे में बता रहा हूँ। न्यूट्रल में हमारा सप्लाई आया, आने के बाद एमसीबी में आया। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारा यहाँ पे एनसी बनेगा। एनसी बनने के साथ साथ हमारा जो मेन कॉन्ट्रैक्टर होता है, जो सबसे पहले हमारा क्रेन में ऑन करना पड़ता है, एक मेन कॉन्ट्रैक्टर रहता है। ये मेन कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन होगा तभी आपका फॉरवर्ड और रिवर्स चालू होगा, और नहीं तो आपका कुछ भी नहीं चलेगा। चाहे आपका मेन होस्ट रहे, एल टी सी टी, कुछ भी नहीं चलेगा। तो इसीलिए हम लोगों को सबसे पहले ये मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन करना पड़ता है, ठीक है। तो इसका जो ए टू पॉइंट है, ए टू में हम लोग न्यूट्रल सप्लाई देते हैं, ठीक है। जितना सारा हमारा ए टू रहेगा, ए टू में आपको न्यूट्रल सप्लाई दे देना है, तो हमारा न्यूट्रल का काम हो गया। इसके बाद आता है हमारा फेज का कनेक्शन। तो फेज का कनेक्शन आपको किस तरह करना है वो भी आपको अच्छा से समझना पड़ेगा, तब आपको काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। फेज सप्लाई हमारा आया, किस में आया, एमसीबी में आया, और ये एमसीबी को हम लोग डीपी एमसीबी बोलते हैं। यहाँ पे जब आप एमसीबी ऑन कीजिएगा और ये जो बीच वाला निशान है, इसका मतलब जब एमसीबी ऑन कीजिएगा न्यूट्रल और फेज आपका दोनों ऑन हो जाएगा। उसके बाद हमारा आ जाएगा इमरजेंसी स्टॉप में। इमरजेंसी स्टॉप में हमारा एनसी बना हुआ है। ये जब तक आप मान लीजिए कि एनसी बना हुआ है तभी तक ये मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, कोई कारण से यहाँ पे एनओ हो जाएगा तो आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होगा। तो जब हमको क्रेन नहीं चलाना रहता है तो हम इमरजेंसी दबा कर रख देते हैं, तो हमारा कुछ भी नहीं चलेगा, L T C T main hoist कुछ भी नहीं। तो ये हमारा एनसी बना हुआ है। इसके बाद हमारा आ जाता है का ऑफ वाला पुश बटन में। ऑफ वाला पुश बटन भी आपका एनसी बना हुआ रहेगा तभी आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा। उसके बाद आ जाता है हमारा ऑन वाला पुश बटन में। तो जब हम ऑन वाला पुश बटन को दबाएंगे तो हमारा यहाँ पे क्या होगा, एनसी बनेगा। एनसी बनेगा तो हमारा फेज सप्लाई जो है मेन कॉन्ट्रैक्टर का ए वन में आ जाएगा। और ये हमारा कंटिन्यू ऑन रखने के लिए एक होल्डिंग सप्लाई का ज़रूरत है। तो जो हमारा एनओ पॉइंट है यही मेन कॉन्ट्रैक्टर का, ये जो एनओ पॉइंट है ये एनसी हो जाएगा, तो यहाँ से आपका सप्लाई कंटिन्यू आ जाएगा और आपका क्रेन चालू रहेगा। क्योंकि इमरजेंसी वाला तो आपका खोल के रखिएगा तो एनसी बना रहेगा, और ऑफ वाला तो आपका एनसी बना हुआ है ये है। और ये जो ऑन वाला है ये एक बार दबाने के बाद आप छोड़ दीजिएगा, उसके बाद जो ये होल्डिंग वाला सप्लाई है इसी से आपका मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन रहेगा। मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन रहेगा तभी आपका मेन होस्ट का रिवर्स और फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर चालू रहेगा। अगर कोई कारण से ये इमरजेंसी आप दबा दीजिएगा तो टोटली क्रेन आपका बंद होना चाहिए। इसी तरह दोस्तों कंट्रोल का कनेक्शन करना पड़ता है। अभी मेन कॉन्ट्रैक्टर जो ऑन हुआ इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से हमारा 220 वोल्ट आ रहा है। किस में आ रहा है, एमसीबी में आ रहा है।
जब अगर कोई कारण से मान लीजिए कि आपका मेन होस्ट में फॉल्ट आया तो मेन होस्ट पर्टिकुलर आपका बंद होगा, आपका इलेक्ट्रिसिटी चालू रहेगा। तो ये जो एमसीबी है, ये एमसीबी जब हम ऑन करेंगे तो यहाँ पे हमारा एनसी बनेगा और हमारा सप्लाई आ जाएगा ओएलआर में। ओएलआर में मतलब थर्मल ओवरलोड रिले में आएगा। थर्मल ओवरलोड रिले में किसमें आएगा, एनसी पॉइंट में आएगा। अगर ये रिवर्स और फॉरवर्ड जब आपका चालू रहता है, कोई कारण से मोटर में ज़्यादा सा हाई एम्पियर होगा तो हमारा क्या होगा, ये थर्मल ओवरलोड रिले ट्रिप होना चाहिए। थर्मल ओवरलोड रिले जब आपका ट्रिप हो जाएगा तब आपका टोटल इस सर्किट सिर्फ मेन होस्ट का ही बंद होगा, इलेक्ट्रिसिटी सबका आपका चालू रहेगा। तो ये हमारा एनसी बना हुआ था, सप्लाई हमारा आ गया पुश बटन में। पुश बटन में आने के बाद जब हम इसको दबाएंगे तो हमारा यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमारा एनसी बनेगा। जब एनसी बनेगा तब हमारा सप्लाई आगे आएगा। और ये जो आपको पुश बटन है इसके साथ जैसे हमारा ये फॉरवर्ड साइड का है, ठीक है, तो जब आप दबाइएगा तो रिवर्स साइड का क्या होगा, ये एनसी एनओ होना चाहिए। एक इंटरलॉक इसमें इसलिए दिया जाता है कि हमारा दोनों जो पावर कॉन्ट्रैक्टर है किसी भी हाल में एक साथ ऑन ना हो जाए। तो यहाँ पे हमारा एनसी बना। एनसी बनने के बाद आपका जो लोअर वाला है, मतलब ये हमारा हाबिस साइड हो गया, ये हमारा आरिया साइड हो गया, इसका एनसी में आएगा। एनसी में आने के बाद आपका लिमिट स्विच में आएगा। क्या होता है, सिंगल गर्डर का क्रेन में आपका रोटरी लिमिट स्विच लगा हुआ नहीं रहता है, ज़्यादातर आपका वाइट लिमिट या आपको ग्रेविटी लिमिट लगा हुआ जरूर रहेगा ही रहेगा ज़्यादातर। अगर कोई कोई क्रेन में आपका रोटरी लिमिट स्विच लगा हुआ है, उसका भी मैं डायग्राम बनाकर आप लोगों को समझा दूंगा किस तरह आपको कनेक्शन करना है। तो आया हमारा लिमिट स्विच में। लिमिट स्विच जब तक आपका एनसी बना रहेगा तभी तक हमारा सप्लाई आगे आएगा। किस में आएगा, हमारा जो ये रिवर्स वाला पावर कॉन्ट्रैक्टर है इसका एनसी में आएगा। ये एनसी बना रहेगा तभी आपका फॉरवर्ड साइड का कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा। मतलब ये जो फॉरवर्ड साइड है तो हमारा मोटर कौन सा साइड घूमेगा, ये जो हमारा हॉर्स साइड मतलब ऊपर तरफ जाएगा, ऊपर तरफ जिसको हम लोग हाबिस बोलते हैं, हाबिस होगा। और फॉरवर्ड साइड मतलब आपका मोटर आपका सीधा तरफ घूमेगा, ठीक है। अभी आपको रिवर्स साइड किस तरह काम करेगा, जब आप रिवर्स साइड का पुश बटन दबाइएगा और सिंगल गर्डर में कोई एक साइड में ही आपका लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है, चाहे आपका रोटरी लिमिट स्विच रहे, वाइट लिमिट स्विच रहे या आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच रहे, कोई एक ही लिमिट स्विच आपका लगा हुआ रहता है। यहाँ से हमारा सप्लाई आया, रिवर्स वाला जब ऑन होगा यहाँ से हमारा 220 वोल्ट सप्लाई एनसी में आया। एनसी में आने के बाद ये अगर एनसी बना हुआ है, एनसी कब बना हुआ रहेगा, जब आप ये फॉरवर्ड साइड का जो पुश बटन है इसको आप छोड़ दीजिएगा तभी ये एनसी बनेगा। तो ये जब आप रिवर्स साइड चलाइएगा तब ये छोड़ दिए हैं, तो यहाँ पे आपका एनओ बना हुआ है और यहाँ एनसी बन गया है। तो ये एनसी बनने के बाद सप्लाई आपका आगे आएगा। जब आप पुश बटन को दबाइएगा तो आपका यहाँ पे एनसी बनेगा और जो इसका पीछे में जो आपका फॉरवर्ड साइड का है ये आपका एनओ हो जाएगा, ठीक है। एनओ जब हो जाएगा तब आपका ये चालू हो जाएगा रिवर्स वाला। किसके थ्रू होगा, जो हमारा फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है इसका जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट हमारा एनसी बना रहेगा तभी आपका रिवर्स वाला पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा। इसी तरह दोस्तों eot ओवरहेड क्रेन में जो सिंगल गडर का क्रेन है, जिसको हम लोग रिमोट क्रेन बोलते हैं, मेन होस्ट पैनल में सेम टू सेम आपको वायरिंग देखने के लिए मिलेगा। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप एक बार ये वायरिंग करके देख भी सकते हैं। अगर काम नहीं कर रहा है तो आप मेरे साथ व्हाट्सएप में बात करके बता सकते हैं कि जो मैं वायरिंग बताया हूँ क्रेन में आपका मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। और एक बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैं जिस तरह ये वायरिंग आपको समझाया हूँ कोई भी यूट्यूब चैनल में आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।